हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं candiderma Plus Cream की जानकारी लेकर आई हूँ। यह ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा निर्मित है और बेक्लोमेटासोन और क्लोट्रीमाजोल निया नियोमाइसिन इस दवा का घटक है। यह क्रीम त्वचा में संक्रमण के उपचार के लिए निर्धारित की जाती है। यह कई अन्य स्थितियों जैसे नाक की सूजन और अन्य सूजन त्वचा विकार जैसे एक्जिमा और सोरायसिस के इलाज के लिए भी निर्धारित है। इस क्रीम का उपयोग फंगल इन्फेक्शन में के इलाज के लिए निर्धारित है। इसमें बेक्लोमेटासोन एलर्जी संबंधी विकारों के उपचार में उपयोग किया जाता है और नियोमाइसिन बैक्टीरिया संक्रमण के उपचार में प्रयोग किया जाता है। तो candiderma cream जॉक खुजली, दाद, सेहुआ, फंगल इन्फेक्शन और कैंडिडा संक्रमण, एथलीट फुट, स्किन इन्फेक्शन और कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस जैसी बीमारियों के इलाज में काम आती है। यह शरीर में कुछ प्राकृतिक पदार्थों की रिहाई को रोककर कार्य करता है जो दर्द और सूजन के लिए जिम्मेदार होता है। साथ ही यह एक एंटीबायोटिक है। यह बैक्टीरिया के लिए आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को बाधित करके बैक्टीरिया को मारता है। यह अधिकतर मामलों में दी जाने वाली कैंडिडा कैंडिडर्मा की खुराक है। तो कृपया याद रखें कि हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोग, दवाई देने के तरीके, रोगी की आयु और रोगी का चिकित्सा इतिहास और अन्य कारकों के आधार पर इसकी खुराक अलग हो सकती है। रिसर्च के आधार पर इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन, त्वचा पर चकत्ते या खुजली, जलन या आवेदन साइट पर जलन। ऐसे दुष्प्रभाव लगातार महसूस होते हैं और जल्द ही समाप्त नहीं होते हैं तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल बंद करें और डॉक्टर से सलाह लें। इस क्रीम का उपयोग 12 वर्ष से कम उम्र के रोगियों के लिए अनुशंसित नहीं है। यह क्रीम गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में उपयोग किया जाता है। इस क्रीम का इस्तेमाल छोटे मोटे घावों को भरने के लिए भी किया जा सकता है। अगर त्वचा में फंगस इन्फेक्शन हो गई है तो इस क्रीम का उपयोग कर उसे ठीक करने में काफ़ी मदद करता है। और अगर नाक में सूजन हो गई हो तो उस सूजन पर इस क्रीम को लगाकर उसे ठीक कर सकते हैं। इस क्रीम का उपयोग सिर्फ त्वचा का बाहरी अंग में ही किया जाना चाहिए। साथ ही इसे बारह वर्ष से ज़्यादा उम्र वाले लोग ही करें। अगर इस क्रीम का इस्तेमाल डॉक्टर से सुझाव लेकर किया जाए तो यह बिल्कुल ही सुरक्षित है। इस दवा का प्रयोग करने से पहले अपने चिकित्सक को अपनी वर्तमान दवाओं, अनिर्देशित उत्पादों और एलर्जी, पहले से मौजूद बीमारियों और वर्तमान स्वास्थ्य स्थितियों के बारे में जानकारी ज़रूर प्रदान करें। साथ ही उपचारित त्वचा क्षेत्र को न ढकें या लपेटें या पट्टी करें। साथ ही आँखों के साथ संपर्क से बचें और इस दवा को मुँह से ना लें। इस दवा को खुले घाव, सूखी या जलन वाली त्वचा पर इस्तेमाल करने से पहले अपने चिकित्सक से ज़रूर परामर्श करें और इस क्रीम को लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धो लें। इलाज करे जाने वाले क्षेत्र को साफ करके सुखा लें। इस क्रीम के इस्तेमाल के बाद इलाज क्षेत्र को न धोएँ। चिकित्सक के निर्देश के बिना इलाज क्षेत्र में अन्य उत्पादों का इस्तेमाल भी न करें और अत्यधिक मात्रा में इस्तेमाल करने से पाइलिंग हो सकता है। पाइलिंग रोकने के लिए एक पतली परत या कम मात्रा में ही दवा का उपयोग करें। इस दवा को आँख, मुँह या नाक में ना घुसने दें। और यदि आप एक ही समय पर अन्य दवाओं या अनिर्देशित उत्पादों का सेवन करते हैं या candiderma cream का तो candiderma cream का प्रभाव परिवर्तित हो सकता है। यह दुष्प्रभाव के प्रति आपके जोखिम को बढ़ा सकता है या इसकी वजह से दवा अच्छी तरह काम न करे। candiderma cream के लिए अति संवेदनशीलता एक निषेध है। सामान्य तौर पर इसे दिन में एक बार और दिन में दो से तीन बार इस क्रीम को प्रयोग करने की सबसे सामान्य आवृत्ति है, लेकिन आपको कितनी बार candiderma cream का प्रयोग करने की ज़रूरत है, इस पर अपने चिकित्सक की सलाह का पालन करें। साथ ही प्रतिघात प्रभावों की वजह से कुछ दवाओं को धीरे धीरे कम करने की ज़रूरत होती है या उन्हें तुरंत बंद नहीं किया जा सकता है। अपने शरीर स्वास्थ्य और आपके द्वारा प्रयोग की जाने वाली अन्य दवाओं के अनुसार सुझाव पाने के लिए कृपया आप अपने चिकित्सक से ज़रूर परामर्श लें। और यदि लगता है कि किसी व्यक्ति की ऐसी स्थिति आपके समान है या यदि ऐसा प्रतीत होता है कि उनकी बीमारी आपके जैसी हो तक तो कभी भी अपनी दवाएँ दूसरे लोगों को ना दें। इसकी वजह से दवा की अधिमात्रा हो सकती है। तो फ्रेंड, इस तरह से candiderma Plus Cream की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।